I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज का Vlog दो दिन का Vlog है, Father's Day से एक दिन पहले और Father's Day का, यानी कि लास्ट सैटरडे और संडे का। तो वीडियो को एडिट करने में और आप तक लेकर आने के लिए काफ़ी टाइम लग गया है, उसके लिए मैं माज़रत चाहती हूँ। तो यहाँ है इस वक्त सैटरडे मॉर्निंग और हम रेडी हो रहे हैं बाहर जाने के लिए। थोड़ी सी गर्मी थी लेकिन मौसम बहुत अच्छा था, तो मैं और मेरी बेटियाँ हम जाएंगे बाहर। यहाँ बस ब्रेकफास्ट के फ़ौरन बाद ही हमें बाहर निकलना है और आज थोड़ा मौसम गर्म होने की वजह से बच्चे कुछ भी नहीं खा रहे थे, तो मैंने सोचा कि सीरियल ही ट्राई करते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सीरियल मेरे बच्चों ने खा लिया है। और मैं यही कोशिश करती हूँ कि हर रोज़ कुछ ना कुछ नया बच्चों को दूँ, हल्का सा ही सही लेकिन नया दूँ ताकि बच्चे खा लें। नया देने से ये हरगिज़ मुराद नहीं है कि बहुत एक्सपेंसिव फ़ूड या कुछ बाहर से ऑर्डर करके दूँ, घर की ही चीज़ों से कुछ ना कुछ अलग अंदाज़ से बनाकर मैं दे देती हूँ। ये सीरियल जो कुछ दिन पहले मैं लेके आई थी, वैरायटी पैक्स आप लोगों से शेयर भी किया था मैंने, ये मैं लेके आई थी एस्डा से। तो ये काफ़ी हैंडी रहते हैं, अगर बच्चे कुछ ना खाएं तो ये अगर एक दो बॉक्सेस रख दें तो इसके पीछे कुछ गेम्स बनी हैं, बच्चे खेलते खेलते आराम से खा भी लेते हैं। और यहाँ पर मेरी बेटियों ने आराम से खा लिया था और ये खाने के फ़ौरन बाद हम चले गए थे बाहर। अभी मैं और मेरी बेटियां आ चुकी हैं the card factory. यहाँ से हमने कार्ड और गिफ्ट लेना था आ, मेरे बच्चों के dad के लिए। तो यहाँ पर इस शॉप पे सब कुछ मिल जाता है, चाहे हम बर्थडेज़ के लिए लें या कुछ भी किसी किस्म की ग्रीटिंग के लिए हमें कुछ भी चाहिए हो, तो यहाँ पर हर चीज़ अवेलेबल होती है। तो यहाँ हम गिफ्ट्स वगैरह देख रहे थे, लेकिन मैं वो लेना चाहती थी जो ज़ाया ना हो, क्योंकि हर बार की चेन्स, परफ्यूम्स या वॉलेट, पेन्स, इस तरह की जब चीज़ें हम लेते हैं तो वो चीज़ें जो इस तरह के गिफ्ट्स में आती हैं वो इतने अच्छे से नहीं होती हैं और मेरे हस्बैंड इस्तेमाल भी नहीं करते तो वो पड़ी रहती हैं। तो हमने सोचा कुछ ऐसी चीज़ लेते हैं जो वो हर रोज़ इस्तेमाल कर सके। तो यहाँ से हम बस चीज़ें देख रहे थे और जो हमने लेना था वो ले लिया और फिर मेरी बेटियाँ अपनी अपनी मर्ज़ी से वो कार्ड्स भी पसंद कर रही थी। और ये लेने के बाद हम जाएंगे, इसी के साथ है विल्को वहाँ पर। अभी हम आ चुके हैं विल्को और यहाँ पर अंदर एंटर होते साथ ही मुझे टी टॉवल्स दिखाई दिए जो कि ऑफर्स पर थे और ये थे थ्री पाउंड फिफ्टी के फोर पैक वाला एक सेट बना था। यहाँ पर इतने गुड प्राइस में कभी मुझे दिखे नहीं हैं, ज़्यादातर मैं मॉरिसन्स, एस्डा वगैरह से ले लेती हूँ, लेकिन ये बहुत अच्छे थे तो ये दो मैंने पैक्स ले लिए थे। और उसके बाद यहाँ ये सिलेट बैग और कुछ चीज़ें मुझे चाहिए थी, ब्लीच वगैरह, तो वो भी मैंने यहीं से ही ले लिए। और उसके बाद बच्चों को कुछ स्टेशनरी चाहिए थी, वो यहाँ से देख रहे थे, लेकिन मेरी बेटियाँ सिर्फ यहाँ से देख लेंगी, कुछ लेंगी नहीं, क्योंकि उनको अपना जो डेस्क वगैरह है उसका कुछ कलर थीम चेंज करनी है।
हमने जब अपनी बेटियों की रूम को सेट किया था तो उन्होंने वाइट कलर में सब कुछ सेट किया था और आइकिया से सब कुछ ऑर्डर किया था, लेकिन अभी तक आइकिया में इतना ख़ास अपग्रेड नहीं हुआ है। सारी चीज़ें वैसे की वैसी ही दिखाई देती हैं जो हमने लास्ट ईयर ली थी। तो बच्चों को कुछ चेंज चाहिए तो हम डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स पर देखेंगे, जो बच्चों को कलर अच्छा लगेगा वो उस हिसाब से अपनी रूम को सेट कर लेंगे। तो आज हम विल्को आए थे, इसके बाद हम और भी दो तीन जगह जाएंगे और जहाँ जहाँ मैं जाऊँगी इंशाल्लाह आप लोग भी साथ चलिएगा और आप लोग भी इंजॉय कीजिएगा, क्योंकि हमारे घर में तो हॉलीडेज़ ही स्टार्ट हो चुके हैं। बच्चे मेरे साथ होंगे जब भी हम बाहर जाएंगे तो मैं जहाँ जहाँ जाऊँगी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अभी हम आ चुके हैं घर और ये तकरीबन शाम का ही टाइम था, तो मैं और मेरी बेटी हम ये गिफ्ट वगैरह पैक कर लेंगे। और यहाँ पर ये गिफ्ट की प्राइस दिखाना नहीं था, मेन जो पॉइंट था वो ये था कि इनका ये स्टिकर उतर ही नहीं रहा था। इतना टाइम लगाकर हमने फिर हेयर ड्रायर के साथ इसको थोड़ा सा वॉर्म किया और बड़ी मुश्किल से ये स्टिकर उतारा। और मेरी बेटियां कार्ड भी लिख लेंगी और हम यहाँ पर ये प्रेजेंट को पैक कर लेंगे और इसे हम रख देंगे। और ये यहीं पर ही सैटरडे का Vlog मैंने शूट करना स्टॉप कर दिया था, क्योंकि इसके बाद बहुत सारे काम थे वो मुकम्मल करने थे। और फिर इंशाल्लाह जो सुबह की शूटिंग होगी वो मैं आपको दिखाती हूँ। और जो इसके साथ और Shopping मैंने की थी उसकी वीडियो मैं अलग से आपको नेक्स्ट Vlog में दिखाऊंगी। ये है Father's Day Sunday morning का वीडियो क्लिप और यहाँ पर मैंने ही अपने हस्बैंड को मेरी बेटियों की तरफ से गिफ्ट्स दिए थे, क्योंकि सुबह का वक्त था और मेरी दोनों बेटियाँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दोनों ड्राइविंग लेसन लेती हैं, तो उनके लेसन थे तो वो फिर अपने अपने कामों में थी। तो मैंने बहुत अर्ली मॉर्निंग जैसे ही मेरे हस्बैंड उठ के आए तो मैंने उनको ये दिया और बहुत ज़्यादा खुश हुए थे। कई बार कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम बोल कर नहीं कह पाते हैं और बाप की अहमियत हमारी ज़िंदगी में क्या है ये अल्फाज में बयान करना बिल्कुल नामुमकिन है। वैसे मदर्स डे और Father's Day को मनाने के लिए कोई एक दिन तो नहीं होना चाहिए, हर रोज़ मदर्स डे और Father's Day होते हैं, क्योंकि हमारे बच्चे हमारे साथ होते हैं। हम अगर अपने माँ बाप के साथ होते तो हमारा भी हर रोज़ मदर्स डे Father's Day था। तो फिर भी बच्चे इस चीज़ को अंडरस्टैंड नहीं करते हैं, जैसे कि कुछ ऐसे दिन बनाए गए हैं जिनको बच्चों ने सेलिब्रेट करना ही करना है। तो बच्चों की खुशी में हम भी खुश होते हैं। तो देखिए मेरी बेटियों ने जो कप अपने dad को गिफ्ट किया था उसमें मैं बनाकर उन्हें दूंगी चाय और वो बहुत शौक़ से पी रहे थे और बहुत खुश थे, क्योंकि ये सच्ची बात है कि जब मदर्स डे होता है, Father's Day या हमारी बर्थडे होती है और बच्चे जब हमें विश करते हैं तो बहुत एक अच्छी सी फीलिंग होती है जो हमारे पास अल्फाज ही नहीं होते बयान करने के लिए। हस्बैंड के लिए मैंने चाय बना ली थी, बेटियों के लिए मिल्क शेक बनाया था और अपने लिए भी मैंने यहाँ पर एक कप ऑफ़ कॉफ़ी बना ली है।
और मुझे पिछले एक दो Vlog पहले जब मैंने कॉफ़ी बनाई थी तो मुझे किसी सिस्टर ने कहा था कि इतनी ज़्यादा गर्मी है, आप कॉफ़ी कैसे पी लेती हैं? तो उनको ये आंसर करती चलूँ कि यहाँ पर इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं होती। जो कॉफ़ी लवर्स हैं वो जानते हैं हमें एक आदत होती है, जैसे पाकिस्तान या इंडिया में चाय पीने की आदत है, उस तरह अगर हमें कॉफ़ी पीने की आदत है तो हम गर्मी में भी पीते हैं। तो मैं जब तक कॉफ़ी ना पी लूँ मेरी आंखें नहीं खुलती हैं। और स्पेशली जब शाम का टाइम होता है और cooking टाइम होता है, किचन टाइम होता है, तो उस वक्त एक कप कॉफ़ी मुझे ज़रूर ही चाहिए होता है ताकि मुझे थोड़ी सी पावर आ जाए और मैं रात के काम कर सकूँ। और इसी तरह से सुबह भी मेरी स्टार्ट होती है एक कप कॉफ़ी के साथ। और रात को डिनर मैंने बनाया था चिकन बिरयानी, रायता और सैलड वगैरह थी, क्योंकि मेरे हस्बैंड जितना खा सकते हैं मैं उतना ही बनाऊंगी और वो बिल्कुल भी स्पाइसी फूड, ऑयली फूड नहीं खा सकते, इसलिए मैंने बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ नहीं बनाई है। सिंपल सा खाना बनाया था क्योंकि मौसम भी गर्म है और हम ज़्यादा ऑयली और स्पाइसी हैंडल भी नहीं कर पाते हैं। और खाना खाने के बाद यहाँ हम बाहर गार्डन में वॉक कर रहे थे तो यहाँ ऊपर एक एरोप्लेन दिखाई दिया, तो मैंने सोचा मैं आपसे भी ज़रूर शेयर करूँगी। और हमारा खाना थोड़ा सा जल्दी ही खाने होता है, हम बहुत ज़्यादा लेट खाना नहीं खाते हैं। तकरीबन सिक्स ओ क्लॉक से पहले या सिक्स के अराउंड हम रात का खाना खा लेते हैं। यहाँ हम सब पूरी फैमिली शाम की वॉक के साथ साथ थोड़ा बहुत इंजॉय भी कर रहे थे। कोई पानी डाल रहा था प्लांट्स में, कोई स्प्रे कर रहा था, कुछ परिंदों को देख रहे थे और कोई आसमान को देख रहा था। हम सब पूरी फैमिली यहाँ पर इंजॉय कर रहे थे। और अभी अभी मेरी बेटियाँ थोड़ी देर के लिए अंदर गई थी वो कुछ स्प्रे बॉटल्स लेने के लिए, और मैं यहाँ पर बास्केट्स को स्प्रे वगैरह कर लूँगी। और ये जो फैमिली टाइम है इसका मज़ा ही अलग होता है, क्योंकि हम टीवी रूम में तो सब इकट्ठे बैठते ही हैं या बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, लेकिन जो ये टाइम होता है ये बहुत खूबसूरत टाइम होता है और यहाँ यूके में ये इस तरह का वक्त बहुत कम मिलता है। अभी मगरिब का टाइम होने वाला था तो उससे पहले मैंने सोचा कि मैं थोड़ा सा फ्रूट काट लेती हूँ, क्योंकि बच्चों ने खाना जल्दी खाया है और ईशा की नमाज़ के बाद सोना है। तो ईशा की नमाज़ तकरीबन पौने ग्यारह बजे तो यहाँ पर स्टार्ट होती है और नमाज़ अदा करते और उसके बाद हम थोड़ी बहुत बातें करते हैं। बातों से मुराद कि हम कुछ अगर इस्लामिक बातें, अपने मज़हब की बातें बच्चों को बताने लगते हैं तो थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है। तो तकरीबन बारह बजे के पास टाइम चला ही जाता है इन दिनों। और अगर बारह के पास जाए टाइम तो थोड़ी सी बच्चे अगर हंगरी फीलिंग करने लगते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि खाने के बाद जब मगरिब की नमाज़ अदा कर लें तो उसके बाद थोड़ा बहुत फ्रूट्स या कुछ आइसक्रीम वगैरह बच्चे खा लें। तो यहाँ पर मैं फ्रूट्स काट के प्लेट्स में डालूँगी, बच्चों ने जितना खाना होगा वो ले लेंगे। वैसे इसमें से उन्होंने बहुत कम खाया था, जो बच गया था वो सारा मैंने फ्रिज में रख दिया था, तो दूसरे दिन हमने खा लिया था। और यहाँ पर मैं काट लूँगी वाटरमेलन, साथ में स्ट्रॉबेरीज़ और ब्लूबेरीज़ रख लूँगी।
यहाँ यूके में वाटरमेलन किस्मत से ही मीठा मिलता है। ज़्यादातर रेड में तो मिल रेड कलर में तो होता है, लेकिन मिठास इतनी नहीं होती जैसे पाकिस्तान के वाटरमेलन में होती है। मैं अभी पिछले साल से अभी तक जितनी दफ़ा भी लेके आई हूँ, मैं एजडा से ही लेके आती हूँ, क्योंकि हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं, उन्होंने रेकमेंड किया था, अपने Vlog में बताया था, तो मैंने ट्राई किया और एजडा का सच में एक तो उनकी प्राइस भी गुड है और दूसरे नंबर पर उनका वाटरमेलन काफ़ी अच्छा होता है। और जिन्होंने हमें रेकमेंड किया था उनके चैनल का नाम है लाहौर टू लंदन। अकमल चौधरी साहब माशाल्लाह बहुत अच्छे इंसान हैं और इनकी वीडियोस बहुत इंफॉर्मेटिव होती हैं। आप लोग ज़रूर इनके चैनल पर विज़िट कीजिएगा। काफ़ी Motivational व्लॉग्स भी हैं इनके चैनल पर और रेसिपीज़ वगैरह भी इन्होंने शेयर की हैं और स्पेशली पाकिस्तान के भी काफ़ी व्लॉग्स इनके पास हैं। आप लोग ज़रूर विज़िट कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और इनके चैनल की ये गारंटी है कि आप बोर नहीं होंगे। आप जब इनकी वीडियोस देखने लगेंगे तो आपका दिल चाहेगा कि एक के बाद दूसरी वीडियो ज़रूर देखें, बहुत अच्छी वीडियोस होती हैं। इसी के साथ आज का Vlog भी होता है यहीं पर मुकम्मल। आप सबसे मिलती हूँ बहुत जल्द किसी नए Vlog के साथ। आप सब लोग अपना बहुत ध्यान रखिएगा और अपनों का ध्यान रखिएगा। अभी के लिए इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।